Hello everyone, my name is Nisha Nain और अब हम शुरू करेंगे NCERT series six class से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की। सबसे पहले हम पढ़ेंगे indianpolity की फर्स्ट चैप्टर है diversity. और ये जो NCERT series है ये हर एक competitiveexams के लिए ज़रूरी है। ओके, और आप सभी को अगर कोई प्रॉब्लम होती है, कुछ समझ में नहीं आता तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में भी। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले diversity अब होती क्या है। अब diversity क्या होती है? पीपल आर डिफरेंट, मतलब लोग जो है अलग दिखाई देते हैं। क्यों, किस वजह से अलग होते हैं वो? डिसेबिलिटी की वजह से, सेक्सुअल ओरिएंटेशन की वजह से, culture, religion, race, socio economic status, मतलब कोई गरीब है, कोई अमीर है, कोई मिडिल क्लास है, एज की वजह से, कोई बूढ़ा है, कोई बच्चा है, कोई जवान है, और जेंडर की वजह से, कोई लड़का है लड़की है, तो इस वजह से जब वो डिफरेंट होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? Diversity बोलते हैं। ओके, अब diversity होती है तो वो अच्छी है या बुरी है? Diversity is good और नॉट? अगर अच्छी है तो वो कई बार क्या होता है, उसका नेगेटिव रिजल्ट भी होता है, तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, डिस्क्रिमिनेशन भी फील होने लगता है। डिस्क्रिमिनेशन मतलब कि पक्षपात, मतलब उसको गलत ट्रीट किया जाता है या कम हाँका जाता है अपने आप से। जैसे हम एग्जाम्पल की तरह समझते हैं, जैसे जो नॉर्थ वाला एक आदमी है वो साउथ में चला गया, ठीक है, पंजाबी है, ये साउथ में चला गया चेन्नई, तो नॉर्थ इसको क्या है कि वहाँ की भाषा नहीं आती और ना इनको पंजाबी आती है ना हिंदी आती है, ठीक है, ना साउथ वालों को नॉर्थ की भाषा आती है ना नॉर्थ वाले को साउथ की भाषा आती है, तो एक दूसरे से कम्युनिकेट कैसे करेंगे? कम्युनिकेशन नहीं हो सकता। और ऐसा भी नहीं है कि वहाँ पर और कोई मिल जाएगा, अब वहाँ पर रहते ही सारे साउथ वाले ही हैं तो वहाँ की भाषा उसको समझ में ही नहीं आएगी, तो समझ में नहीं आएगी तो उसको क्या फील होगा कि डिस्क्रिमिनेशन, क्या फील होगा? डिस्क्रिमिनेशन फील होगा। तो लिंग्विस्टिक diversity मतलब भाषाओं की diversity की वजह से भी कई बार डिस्क्रिमिनेशन फील होता है। ओके, अब कंपोजिट कल्चर, अब कंपोजिट कल्चर क्या है? मिश्रित जो कल्चर होता है या मिश्रण होता है वो क्या होता है, जो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज और डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के जो लोग होते हैं जब एक साथ आते हैं तो वो क्या करते हैं, अपना कल्चर बोरो करके लाते हैं साथ में, तो वो क्या हो गया, कंपोजिट कल्चर हो गया। जैसे तारक मेहता का उल्टा चश्मा है, देख, देखा है सबने ही देखा होगा तारक मेहता का उल्टा चश्मा। अब उसमें पंजाब का भी रहता है, अब उसमें महाराष्ट्र का भी रहता है, अब उसमें गुजरात के भी रहते हैं और वेस्ट बंगाल का भी और साउथ का भी रहता है, तो वो क्या हो गया, कंपोजिट कल्चर हो गया। वो अलग-अलग कल्चर के अलग-अलग भाषा के लोग जो है एक साथ एक सोसाइटी में रह रहे हैं, गोकुलधाम सोसाइटी में, तो वो क्या हो गया, कंपोजिट कल्चर हो गया। और वो सारे क्या जो रह रहे हैं वो अपना अपना कल्चर साथ में लेके आए हैं, बोरो करके लाते हैं। तो diversity इन इंडिया, अब जो इंडिया की diversity जो है वो, वो वास्ट diversity है, मतलब बहुत ज़्यादा वास्ट है, जिसमें डिफर-, स्पीक्स डिफरेंट लैंग्वेजेस, मतलब अलग-अलग लैंग्वेजेस बोली जाती है। अब ठीक है, डिफरेंट फेस्टिवल होते हैं। अब ये देख लो गोकुलधाम सोसाइटी में जो रह रहे हैं उनकी अलग-अलग भाषाएं हैं और उनके फेस्टिवल भी अलग-अलग हैं और वो सारे मिला मिलके उसको मनाते भी हैं। ईट वेरियस फूड, अब इनके फूड भी अलग-अलग हैं, जैसे गुजरात का जलेबी फाफड़ा, पंजाब के पराठे, दही लस्सी, अच्छा ऐसे ही जो साउथ का है वो इडली सांभर, मतलब ये सारी चीज़ें। ओके, तो different eat various type of food, तो उससे क्या होगा कि कलरफुल लाइफ हो जाती है, खुश खुश रहते हैं वो सारे इकट्ठे रह के। Okay, different different pattern of life, उससे हमें क्या, अब जैसे ये जो वास्ट जो diversity, उससे हमें क्या मिलता है, उससे हमें मिलता है कि chance to visit different places. जब हम अलग अलग जगह पे जाने का हमें चांस मिलता है तो हमें वहाँ पर क्या मिलता है, उनकी डिफरेंट वे ऑफ लाइफ देखने को मिलती है, उनका अलग थॉट प्रोसेस देखने को मिलता है। ओके, उनके एक्सपीरियंस जानने का पता, जानने का मौका मिलता है, उनके कल्चर देखने का मौका मिलता है, उनकी लैंग्वेज सुनने का, अलग अलग लैंग्वेज हम उनको सीख भी सकते हैं, देयर फूड, उनका अलग अलग फूड खाने का वो मिलता है। तो वो एक तरह से क्या हो गया, सैलेड की तरह हो गया। जैसे सैलेड में टमाटर भी होता है, प्याज भी होता है, अच्छा और भी जितनी भी सैलेड जो है, सैलेड में जो है वो सभी तरह की वैरायटी मिलती है, वैरायटी जो है एक ही साथ मिलती है, वो क्या हो गया, सैलेड की तरह काम करता है diversity. अब next is factors influencing diversity. अब diversity तो है लेकिन उसको क्या इन्फ्लुएंस करने के फैक्टर भी हैं। एक तो है हिस्टोरिकल फैक्टर, एक है ज्योग्राफिकल फैक्टर। हिस्टोरिकल फैक्टर मतलब जो पास्ट में जो हुआ था उसकी वजह से इन्फ्लुएंस होके diversity जो है चेंज हो गई, मतलब उसमें diversity में और भी लोग जुड़ गए। जैसे कि people comes from different different places from whole world, मतलब पूरे वर्ल्ड से जो डिफरेंट डिफरेंट लोग थे एक टाइम पे सभी आए थे इंडिया में। जैसे मुगल्स आए थे, चाइनीज़ आए थे, आर्यंस आए थे, क्रिश्चियन आए थे, ब्रिटिश आए थे, मतलब अफगान्स आए थे, ये सारे जो हैं आए थे। लेकिन आए थे तो वो कुछ वहाँ पर रह भी गए, रह गए तो वो अपना कल्चर साथ में लेके आए थे ना, अपना जो है लैंग्वेज साथ में लेके आए हैं, अपना धर्म साथ में लेके आए हैं, तो वो क्या हो गया, उन्होंने भी इन्फ्लुएंस किया diversity को। जैसे कि जो चाइनीज़ फिशिंग नेट है वो किस, चाइनीज़ जब आए थे तो वो लेके आए थे ना चाइनीज़ फिशिंग नेट, तो अब तक उसका यूज़ किया जाता है। अब ज्योग्राफिकल फैक्टर की वजह से देख लेते हैं। अब ज्योग्राफिकल फैक्टर मतलब स्थान के, उसमें स्थान जो है वो भी फैक्टर, रहने का स्थान भी एक फैक्टर है जो कि इन्फ्लुएंस करता है diversity को। जैसे कि अब नॉर्थ जो पॉइंट है इंडिया का, वहाँ पर क्या है, लद्दाख हो गया, ठीक है। अब जो जो साउथ मोस्ट है वहाँ पर क्या हो गया, केरला हो गया। अब ये दोनों जो है इनका रहने का ये स्थान जो है अलग अलग हो गया, प्लेस अलग हो गया। तो अब इसमें क्या है, उनकी वे ऑफ लाइफ अलग होगी। अब जो लद्दाख है वो क्या एक कोल्ड डेजर्ट है, ठीक है, ड्राई है, वहाँ पर कोई भी एग्रीकल्चर एक्टिविटी नहीं हो सकती। वो लोग क्या है, एनिमल के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है, सभी अपने अपने जो है पशुओं को पालते हैं, उनकी रहने की उनका रहने का, उनका आजीविका कमाने का तरीका अलग अलग है। ये लोग क्या करते हैं, जैसे उनका खाना अलग है, ठीक है। अब जो केरला वाले हैं, केरला में क्या होता है, एग्रीकल्चर लैंड है, वहाँ पर अच्छी रेनफॉल होती है, तो वहाँ पर क्या है, एग्रीकल्चर की जा सकती है। और स्पाइसेस होते हैं वहाँ पे अलग अलग, तो उनकी वे ऑफ लाइफ अलग है। जैसे कि वो मछलियाँ पकड़ते हैं क्योंकि वो समुंदर के पास रहते हैं, ठीक है। तो केरला में जो है एक फेस्टिवल मनाया जाता है ओनम। ओनम के टाइम पे बोट रेस होती है, ठीक है। इनके फेस्टिवल अलग हैं। कश्मीर और लद्दाख जैसे इनके इनके जो है फेस्टिवल अलग अलग हैं। तो ये क्या हो गया, ये भी इन्फ्लुएंस करते हैं। कौन से कौन से फैक्टर, हिस्टोरिकल फैक्टर और geographical factor. Next is unity in diversity. अब diversity में भी यूनिटी होती है। अब वो क्या होता है यूनिटी इन diversity, ये पता करने की कोशिश करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे गुरु नानक और जो कबीर है, जैसे था तो उनका कल्चर अलग अलग, ठीक है। गुरु नानक अलग कल, अलग कल्चर के थे और कबीर अलग के थे, ठीक है। इनका रहने का तरीका अलग अलग था, इनकी सोच अलग अलग थी, इनका मतलब स्थान अलग अलग था, लेकिन इन्होंने क्या बोला, यूनिटी। इनका क्या था सबसे मेन जो था, यूनिटी, मतलब एकता होनी चाहिए, दोनों ने यही बोला। और next is balance the diversity, land of different religion and community all lives together. मतलब जब अलग अलग रिलीजन की कम्युनिटी के लोग जो हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो लोग हैं, वो जब एक साथ रहते हैं, diversity को बैलेंस करते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, यूनिटी इन diversity. जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, देखो ये रहा जो रिलीजियस diversity जो है इंडिया की, उसका सेंसस हुआ था 2001 का डाटा है वो दिया गया है। जैसे हिंदू जो है बताया गया इसमें 80.5% है, और मुस्लिम जो है 13.4% है, क्रिश्चियन 2.3 है, और सिख जो है 1.9 है, जैन 0.4 है, बुद्धिस्ट जो है 0.8 है, अदर रिलीजन जो है 0.6 है। तो ये सारे जब इकट्ठे रह के हैप्पीली, मतलब खुशी खुशी जब एक साथ में रहते हैं, तो वो क्या हो गया, यूनिटी हो गई इन diversity में। लेकिन अलग अलग रिलीजन तो बाद में है, ठीक है, हिंदू बाद में है, मुस्लिम बाद में, क्रिश्चियन बाद में, सिख बाद में है, जैन, लेकिन वो सबसे पहले क्या है, वो इंडियन है। सबसे पहले क्या है, इंडियन है। आप किसी से भी पूछ लो, सबसे पहले वो क्या बोलेंगे, हम सबसे पहले इंडियन हैं, हम क्रिश्चियन बाद में हैं, हम जैन बाद में, हम सिख बाद में हैं, ठीक है। तो वो क्या हो गया, हम सबसे पहले इंडियन हैं, और वो सारे क्या है, इकट्ठे साथ में रह भी रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब देखो हर जगह नहीं रह सकते हैं इकट्ठे, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, वो या और दूसरे जो देश हैं वो diversity को एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। एक इंडिया ही ऐसा देश है जहाँ पर हर तरह की diversity एडजस्ट हो, हो गई है, हो रही है। अगर इंडिया में ये यूनिफॉर्मिटी नहीं होती, लैक होता, मतलब ये नहीं होती, तो फिर वो कैसे रह सकते थे साथ में, नहीं रह सकते थे ना। लेकिन इंडिया में है, यूनिटी है, तभी तो वो लोग इकट्ठे रह रहे हैं ना। तो वो क्या करते हैं, अगर यूनिफॉर्म यूनिटी है तभी तो क्या कर रहे हैं, preserve their culture language at the same time, मतलब एक ही टाइम पे वो अपने कल्चर को और लैंग्वेज को प्रिजर्व कर रहे हैं। You are the part of Indian large culture, large Indian culture carry Indianness also. मतलब ठीक है, सेम टाइम पे वो अपना कल्चर भी कैरी कर रहे हैं, लैंग्वेज भी कैरी कर रहे हैं, लेकिन इंडिया का जो सबसे बड़ा लार्ज इंडियन कल्चर है वो है इंडियननेस, मतलब मैं इंडियन हूँ सबसे पहले, वो क्या है, वो भी कैरी कर रहे हैं साथ में। Next is inequality comes along people when they are they have different access of resources, caste system, religion, uh, financial wellbeing, education, that is forms of inequality. अब इनइक्वालिटी क्या होती है, मतलब जब उनको एक समान नहीं समझा जाता तो किस बेस पे नहीं समझा जाता, जैसे उनके डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज हैं, जब उनका कास्ट की जो कास्ट सिस्टम है, जैसे कास्ट सिस्टम का तो आपका पता, आपको पता ही है, ब्राह्मण जो है अपर कास्ट के हैं, फिर उसके बाद क्षत्रिय आते हैं, शूद्र आते हैं, तो सबसे नीचे जो है लोअर कास्ट आती है, तो वो क्या होगी, उसके हिसाब से भी उनको देखा जाता है, एजुकेशन के हिसाब से भी, किसी को ज़्यादा एजुकेट है, कोई कम एजुकेट है, तो उनको भी इनइक्वल रखा जाता है, ठीक है। फाइनेंशियली कोई रिच है, कोई गरीब है, कोई अमीर है, तो उसकी वजह से भी इनइक्वालिटी आती है। तो ये क्या होगी, फॉर्म ऑफ इनइक्वालिटी है। अगर यूनिटी है, इक्वालिटी है, तो इनइक्वालिटी भी है इंडिया में। ओके, तो इक्वालिटी कब हुई, देखो जैसे यूनिक फ्रीडम मूवमेंट थे, उसकी वजह से सेंस ऑफ यूनिटी आई। ब्रिटिश के, ब्रिटिश जो थे वो क्या चाहते थे कि इंडिया को जो है डिवाइड कर दें, किसके बेस पे, कास्ट के बेस पे, रिलीजन के बेस पे। लेकिन जो फ्रीडम जो मूवमेंट हुआ था, जब इंडिया फ्रीडम मूवमेंट हुआ था, उसमें सभी तरह के लोग, मतलब चाहे गरीब थे, अमीर थे, चाहे वो कम एजुकेटेड थे, ज़्यादा एजुकेटेड थे, वुमन, मैन, अलग अलग कास्ट के सभी इकट्ठे आ गए थे। तो वो क्या हो गई थी, सेंस ऑफ यूनिटी बोला जाता है उसको, ठीक है। इंडियन नेशनल एंथम जो है, अब इंडियन नेशनल एंथम जो है वो कंपोज किया था रविंद्रनाथ टैगोर ने। उसमें क्या है, सभी देश के, सभी भाषाओं के, सभी कल्चर के लोगों के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो वो भी क्या हो गया, यूनिटी, उसमें यूनिटी दिखाई गई है। अब इंडियन फ्लैग जो है वो भी यूनिटी का प्रतीक है। ओके, thank you. आपको I hope आप सबको समझ में आया होगा ये। फर्स्ट चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है, कल को हम करेंगे सेकंड चैप्टर, इसका diversity एंड डिस्क्रिमिनेशन जो है सेकंड चैप्टर है, उसके बारे में पढ़ेंगे। Okay, thank you.